नवस्कार बहुत स्वागत है आप सभी दर्शुकों का शाम के चार बत चुके हैं देख रहे हैं आप आस तक और इस वक्त में आपके साथ आश्यतों स्यद्वेडी बड़ी खबर आ रही है जबरन धर्मांतरन को लेकर सुप्रिम कोट ने चिंता प्रकट की है जबरन धर्मांतरन पर सुप्रिम कोट ने जताई है चिंता लालच या दबाव में धर्म परिवर्तन बेहत गलत सुप्रिम कोट की है टिप पने सक्ट टिप पने सुप्रिम कोट ने कहा है हमारी चिंता दे चिप पुन हमारी चिनता देश भर के मावलों को लेकर है किसी एक मामले को लेकर नहीं है बलकि देश भर में जो भी जब्रन धर्माँतरन हो रहा है चिनता जाहिर किये इस व茫े के बड़े खबर चलिए जादा जानकारी के लिए सद्ध्र ही समधा ते जचुक हैं सभी हैं और इस पर सीधी बात करने की जरूरत है, साथ फर्वरी को इस मामले में अगली सुनवाई होगी, जिसमें विस्तार से कोट इस मामले को सुने का कोट ने पहले भी, इसे बहुत किंता जनक और खतरनाक तक बताया है इस मुद्धे को, कि ये जवरन धर्मान तरण कराने का का देश के लिए, लोक्तंतर के लिए, खत्रा है, लिहाजा इसके सख्टी से निपटने की जरूरत है, बिल्कुल बाबबा शुक्रिया, सज्जे शर्मा इस पूरी खबर पर नजब बनाया रखने के लिए, और दर्शेकों को जनकारी साज़ा करने के लिए, देखें इस ब बहिमानी वो करेगा जिसको कुछ नहीं मिना, जिसको जन्दाने कुछ नहीं प्रेस की बहिमानी करके सरकार बनाना चाहती है मैन हैंडलिंग करी, लोगों से हिंसा करी, हमारे साथ पासदों को चोटे आई है, अपना उनका फ्रेक्चर हुआ है, यह दिखाता है कि अर्विन केजी वालों कानून में विश्वासत नहीं है देखें दिल्ली में MCD का मेयर कौन होगा, इस पर तनातानी और भर चुकी है, आमादमी पार्टी सड़क पर उतर आई है और भारती जन्ता पार्टी दफ्तर के बाहर आमादमी पार्टी का प्रदर्शन चल रहा है, उदर भारती जन्ता पार्टी भी पीछे नहीं बीजेपी ने केजरवाल के सरकारी आवास के बाहर मोर्चाबंदी की करदी है और हला बोल दिया है देखे बीजेपी के भी सैक्रो कारेकरता के जिर्वाल के घर के करीब जमा है असल में दिल्ली में मेरपत के चुनाव को लेकर दोनों दलों में ये तनातानी खीचतान है और इससे पहले MCD के स्रदन में आप सभी ने देखा दोनों पार्टियों के पाश्यद आपस में भड़ गए थे जहां तनातनी, हाथापाई, मारधार सब कुछ हमें देखने को मिला परची भी भार दी गए और साथी फाइल को चुपा लिया गया था लेकिन अभी पांच तस्वीरों को आपके सामने हम रख रहे हैं जहां आमाद्मी पार्टी का ये प्रोदर्शन है बीजेपी हेड़्कॉर्टर के बाहर भारती जन्ता पार्टी का जो मुख्याले है वहाँ पर आमाद्मी पार्टी के कार्यकरता पहुँच गए नरेबाजी की लेकिन बदले में पलटवार करते वे भारती जन्ता पार्टी पहुँच गई कहां केजरवाल के आवास के बाहर देखे स्पेशल रपोर्ट एक तरफ आमाद्मी पार्टी है और बीजेपी के खिलाप गुंडा गर्दी कारों आज हर के कारण ये सारी हरकते कर रहे है तो दूसरी और बीजेपी है और आमाद मी पार्टी पर गुंडागर्दी कारों दोनों पार्टीों ने एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है वीजेपी ने सीम आवास के बाहर मोर्चा बंदे की यह वो जगह है जिसे चंदगी राम खड़ा कहते हैं और यहां पर से कुछी दूरी पर दिल्ली के सीम का आवास है और यहीं बज़ा है कि बीजेपी की यह जो यूनिट है यह यहां से प्रदर्शन और मार्च करते हुए सीधे आवास की तरफ जाएगी पुलिस ने चौकसी अपनी बढ़ा दी है तक इने बहाँ पर जाने से रोका जा सके इन सब के ही चाफ पोस्टर्स में देख सकते हैं बाकाइदा पोस्टर वार हो रहा है जहां पर उन पोस्टर्स में तमाम जो आप मेलेज हैं और वो लोग जो की सदन में हंगामा करते वे दीख रहे थे उसे हथियार बनाया है दिल्ली बीजेपी ने तो आम आदमी पार्टी ने बीजेपी दफ्तर के बाहर मोर्चा समभाए यहां पर एलिगेशन यह है आबादी पार्टी का कि जो कॉंस्ट्यूशन है उसके साथ खिलवार किया जा रहा है और तस्वीर आप देखिए यहां पर तमाम जो पारशद हैं काउंसलर्स इस वक्त सिटिंग प्रोटेस्ट कर रहे हैं पुलिस दूसरी तरफ मौजूद है और वही नारे बाजी चल रही है इस सियासी तना तनी के बर्ग्राउंड में वो बवाल है जो शुक्रवार को मेयर चुनाव से पहले मसीडी सदन में हुआ मनोनित पारशदों के चुनावी अधिकार पर आम आदमी पार्टी नापत्ती जताई और फिर हंगामा बढ़ता गया शुक्रवार को सदन में हुआ सियासी बवाल 48 घंटोबाद सड़क पर आ गया और दोनों पार्टियां एक दूसरे के खिलाफ विरोध प्रदर्शन पर उतराएं एल जी साब इस लेवल पर सेटिंग करने में लगे हुए कि सेंट्रल जोन में कैसे बीजेपी का जोन का चेर्मेंट मन जाए सेंट्रल जोन से कैसे कोई मेंबर सेंटिंग कमेटी में चला जाए बीजेपी का उसके लिए क्या गणित लगा सकते हैं क्या ड़्टी पॉलिटिक्स कर सकते हैं उस तक में जी साब शाबले सोचिए ये पद इतना बड़ा संविजानिक पद को कहा गिराकर लेकर आया हमारे जी साब मामला मेर चुनाव का है हम आदमी पार्टी के पार्शदों की संख्या ज्यादा है लेकिन बीजेपी भी ज्यादा पीछे नहीं है लेहाजा दिल्ली की सतारोड पार्टी को डर सता रहा है कि कहीं मेर का पद हाथ से न निकल जाए लेहाजा तना तनी लगातार बढ़ रही है राम किंकर सिंग और पंकर जैन के साथ आज तक ब्यूरो चलिए बढ़ते हैं आगे अगली ख़बर की बात करते हैं देखिए कुरोना काल के बाद पहली बार प्रवासी भारतिय सम्मेलन का आगाज हुआ है जा प्रवासी भारतिय सम्मेलन का उन्होंने उद्गाटन किया और इस मौके पर उन्होंने कहा कि भारतियों ने दुनिया भर में अपनी छाप छोड़ी है उन्होंने विदेशों में रहने वाले भारतियों को सराहा 2019 के बाद पहली बार ये समेलन प्रतेक्ष तोर पर हो रहा है और तीन साल से ये कुरोना की वज़े से डिजिटल मोट पर ही संपन हुआ था इस बार इसका थीम अमरित काल में भारत के भरोसे मन्द सयोगी थीम पर होगा सत्तर देशों के 3500 प्रवासी भारतिया इसमें शामिल है पिछले कुछ वर्षों में भारत ने विकास की जो गती प्राप्त की हैं जो उपलब्दियां हासिल की हैं वो असाधारन है अभुद्प महामारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकॉर्ड बनाता है जब कैस्टलेस एकोनमी की बात होती है फिंटक की चर्चा होती है तो दुनिया ये भारत में होते हैं जो स्पेस के फ्यूचर की बात होती है तो भारत की चर्चा स्पेस टेक्नोलोजी के मोस्ट एडवांज देश्व में होती है भारत एक बार में सो सो सेटलाइट लॉंच करने का रिकॉर्ड बना रहा है भारत दुनिया के जी ट्विंटी समुओं की अत्यक्षताभी कर रहा है भारत इस जिम्मेदारी को एक बड़े आउसर के रुप में देख रहा है हमारे लिए ये दुनिया को भारत के बारे में बताने का आउसर है इन दौर में जगड़ा इस बात का था कि होटल में क्यों ठ्यारा रहे हो हमारे घर ले आओ ना हमारे प्रवासी भारती भाई और बहनों को एक अद्भुत उत्साह का और उमंग का बातावरन है आप सबने भी इस कारिकम को अविस्मर्डी बनाने के लिए कल इंदौर में ग्लोबल गार्डन बनाया है और छासथ देश के प्रवासी भारती बहनों और भाईों ने इंदौर के भाई और बहनों के साथ पेड़ लग जाने का काम किया है अठारा साल में क्या निवेश आया मध्यपिदेश में यह आकड़े सब जानते हैं यह गवर्मेंट अब इंडिया किने चापे हैं यह विदान सभा में जवाब है कि जो 6500 पहले पस्ता हर इंवेस्मेंट समेट में जो घोशना होती है कितनी फर्जी है और कितनी साही निकली तो इंवेस्टर्स आये निवेश आये इसका मैं स्वागत करता हूँ पर एक विश्वास जब तक उन में ना हुए सम्मेलन करने से विश्वास के बल्नी बनता और इस बीचे एक और बड़ी खबर देखे जमो कश्मीर से जा राजाओरी में हाली में हिंदू परिवारों पर हुए आतंकी हबने के बाद आप पूंच में भी कुछ हिंदू परिवारों ने आरोप लगाया है तो उनके घरों पर पत्राओ किये गए है निशाना साधा ज जा रहा है जिसकी वज़े से वो खौफ में जीने को मजबूर है हिंदू परिवारों के शिकायत पर पॉलस ने मौके पर पहुंचकर जाच परताल शुरू कर दिये लोगों से अपील की जा रही है लेकिन जो वहां पर 20-25 घर हिंदू के बताए जा रहे हैं उनकी तरफ से अरोप है कि टार्गेट किया जा रहा है उनके घरों को निशाना बनाया जा रहा है रों कुछ लोग वहां पर पत्थर बाजिकर लेए जो रोजी जोरी में जो हाथसा हुए है हमारे टार्गेट किलिंग की गई है आठ लोग जो हमारे शीद हुए हैं मैं सोचता हूँ वही श्रार्टी नासर जिन्होंने तब ऐसा किया होगा आज वही श्रार्टी नासर जो है इनकी लोगों की यहां पर 20-22 गर हैं हिंदू जा रहा है उनको टार्गेट किलिंग जो मैं सोचता हूँ कि क्योंकि राभी तक कोई ऐसी बात नहीं हुए पर रात को इनको ढ्राया गया इनको पत्थर मारे गे तो सर इसकी हमने सबने मिलके मख़मत करनी हैं और करेंगे भी और करते भी हैं क्योंकि ये कोई इशू है पत पतर मारा सब एक गम रिलेशन अच्छे हैं ये खराब करना चाहते हैं उन इंतशार फिलाने जाते हैं लेकिन इसके लिए मैं अड्मिटेशन से गुजारश करूँगा इस इंतशार को मिटाने के लिए यहां प्रोटेक्शन दी जाए क्याकि हम लोगों को ना लड़ाया ज हाग निकला जबकि दो आरोपियों को पॉलिस ने गिरफतार कर लिया है पूरी खबर क्या है आपको हम दिखाते हैं पटना में पुलिस की गिरफत में पहुँचे इन दो लोगों पर फ्लाइट में शराब पीने का आरोप है आरोप विमान के भीतर शराब पीकर हंगामा करने का भी है मामला इंडिको की उडान का है जो रविवार की रात करीब पौने नौ बजे दिल्ली से पटना पहुचे उसमें तीन यात्रियों ने शराब पीकर बदसलू की लेकिन जब फ्लाइट पहुची तो एक आरोपी भागने में खाम याब रहा इंडिको की फ्लाइट 6E 6383 में दिल्ली से पटना आने वाले तीन यात्रियों ने जो शराब के नशे में धुत थें उन लोगों ने विमान के अंदर एर होस्टेस और पाइलिट के साथ बत्तमीजी की हाता पाई भी की और फिर जब यह फ्लाइट कल रात पटना पहुँची तो उसमें से एक यात्री जो है वो भागने में फरार हुआ और उसके बाद CISF ने दो यात्री निनका नाम रोहित कुमार और नितिन बताया जा रहा है उनको CISF ने पटना पुलीस के हवाले कर दिया और इस वक्त आपको हम तस्वीरे दिखा रहे हैं पटना के एरपोर्ट थाने की जहां पर आप देख सकते हैं कि रोहित कुमार और नितिन नाम की दो यात्री हैं ये फिलहाल हाजत में बंद हैं और जो जानकारी ये आ रही है कि ये तीनों लोग जो है वो दिल्ली से ही शराब पी कर फलाइट में चड़े थे और फिर जब हवा में फलाइट थी तो उस दोरान इन लोगों ने बत्तमीजी की एर होस्टेस के साथ और पाइलिट के साथ और उसके बाद जब ये फलाइट तकरीबन रात नौ बजे जब प CISF के सुपूर्द किया गया इन सबको और उसके बाद CISF ने इन्हें फिर पटना पूलीस के हवाले कर दिया और फिलहाल रोहित कुमार और नितिन कुमार नाम के इन दो यात्रियों को पूलीस ने गिरफतार कर लिया है और एक यात्री बताया जा रहा है वो जो है भागन में कामियाब रहा है जब फ्लाइट पटना पहुंची तो विमान करणचारियों ने CISF को घटना की जानकारी दी और फिर CISF ने आरोपियों को पटना पुलिस के हवाले कर दिया अब पटना पुलिस ने दोनों आरोपियों पर शराब बंदी खानून के तह्त मामला दर्च क प्लेन में बचसलूकी की घटना लगातार बढ़ रही हाल में एर इंडिया के फ्लाइट में बुज़ूर्ग महिला के साथ बचसलूकी ने पूरे देश को पहरान किया और अब इंडिगो की घटना सरकार भी प्लेन में बढ़ती बचसलूकी की घटनाओं पर चिंतित है सुत्रों के अवाले से खबर है कि एरपोर्ट सिक्यूरिटी रिवीव पर एमेचे ने ग्रिह सचिव के अध्यक्षता में उच्छ स्थरीय बैठक की है जिसमें एरपोर्ट सुरक्षा, लॉजिस्टिक्स और इंफ्रेस्ट्रक्शर के मुद्दे को लेकर चर्चा हुई साथ ही एरलाइन्स में हाल में हुई बचसलूकी की घटनाओं पर चर्चा की गए दो दिनों पहले उड्डेन मंत्री ने कड़ी कारवाई के संके दिये थे विवानों में बचसलूकी की घटना पर सरकार तो गंभीर है लेकिन लोगों को भी सोचने की दरकार है आज तक ब्यूरो और इस बीच लखनाओं के गोंपती नगर में बीती रात सेना के एक मेजर की कार को कुछ लोगों ने आग के हवाले कर दिया और जानकारी के मुताबिक देर रात मेजर ने होटेल में बज रहे डीजे को बंद करने को कहा फिर जब परिजन होटेल से अपने घर लोटाए तो आधी रात की अंधेरे में आरोपी छुप करके आए और कार में आग लगा दे फिलाल पुलस ने कार को गोमती नगर थाने में ले लिया है और वहीं दूसी तरफ मेजर की तरफ से होटेल मालिक और मैनेजर समेथ साथ लोगों के खिलाफ एफायार दर्ज कराई जा चुके है तो सेना के मेजर की कार लखनों में डीजे बजाने को लेकर एक परिवार ने अबजेक्शन किया तो दबंगों ने उस परिवार की गारी ही जला दी ये मामला आर्मी में मेजर के घर कर हुआ है उसकी गारी को आग लगा दी गई दबंगों ने ये मामला गोमती नगर थाना क्षेतर में है ये गारी जहां पर खड़ी थी वहां पर ये देखे ये आउशेश की गारी जला करके किस तरीके से फोकी गई पूरी कॉलोनी ये गेट कि शिकाइप की कि डीजे नहीं बजाए जा रात में 12 एक बजे की बात थी उस समय पर डीजे बंद कराने को लेकर के विवाद हुआ परिवार अपने घर आ गया उसके बाद करीब तीम बजे दबंगों ने उस कार को आग लगा दी जो इस घर के बाहर खड़ी थी क्या है मिलानों अच्छा माई जब से खुला तब से आठ नुव महिने से बावाली होता रहता है कभी गाड़ी की पारकिंग को लेके कभी किसी चीज़ को लेकर सबाद में आप सोचिए आदमी कप सोरने कभी तो एक टाइम होता है ना आदमी बीमार है कोई बीमार है सो रात म एक बजरा डेड़ बजरा है आप शोर गुल करें जा रहे हो तो इसलिए आदमी तो मना करें गाई इसमें आप लोगों ने फैर कराई इस पर हाजी फाई आर करा दी है हम लोगों ने और बाकी और भी जो है पुलिस ने आश्रासन दिया है कि वह कारवाई करेगी और हम लो जब इन लोगों ने होटल मिलानो जहां पर जो लोग रह रहे थे या पार्टी कर रहे थे उनसे जब डीजे बंद करने को कहा गया तो उसके बाद इनकी गाड़ी में आग लगा दी गई कैमरा परसेंट गौरव के साथ संतोश कमार आज तक उत्रागन सरकार अब जोशी मट तक दोड़ी है और नजरें उठी हैं कि आखर लापरवाही हुई कहां क्या चूक हुई फिलाल फौरी तोर पर प्रभावित परिवारों को मदद पहुचाया जाना प्रात्मिकता है मदद की तमाम पहल तेज कर दी गई है जोशी मट के लोगों का आरोप है कि NTPC के प्रोजेक्ट की वज़े से इस संकट का सामना करना पढ़ रहा है लेकिन आफ़त के बीच NTPC की ओर से सफाई जारी की गई कहा गया कि NTPC की सुरंग जोशी मट के नीचे से नहीं जा रही इस सुरंग का निर्माड टनल बोरिंग मशीन से किया गया, वर्तमान में कोई भी ब्लास्टिंग कारे नहीं किया जा रहा, जोशी मठ में हो रहे भूध हसाओ के लिए एंटी पीसी की सुरंग का कोई भी संबन नहीं है, आखिर क्या होगा जोशी मठ का, क्या होगा उन जोशी मट का यही दर्द देखने सीम पुशकर सिंग धामी पहुंचे सीम धामी ने पीडित परिवारों से मुलाकात की उन्हें दिलासा दिया अलग-अलग हिस्सों का जैजा लिया स्थानिय लोगों से बाचीत की जहां लोगों ने अपना दर्द सीम के साथ साजा किया क्या किया जाए कैसे करें क्या सरकार हम को हमारी सुनेगी ने सुने गी बागी आज मुक्रिमंतर जी आये थे मेरे पास भी आये मैंने अपने जो emotional होके मैंने उनसे request किया था तो उन्होंने कहा था कि देखे मैं तो इसलिए आया हूँ आप अतास मत हो सब ठीक हो जाए ये आश्वासन देके गए हो दिल्ली से लेका देहरादून तक सरकार action में है सीम जब जोशी मत से दिल्ली लोटे तो आपदा प्रबंधन केंदर में हाई लेवल बैठक की फिर राहत कारियों को लेकर कई निर्देश दिये जाल तो सभी काम अभी रोग दिये गए हैं जोशी मत में प्रशाशन की लगातार नजर है प्रभावित परिवारों को राहत केंपों में भेजा जा रहा है राज्यापदा प्रबंधन अधिकारी और विशेशा के सर्वे में जुटे हैं खतरनाक मकानों में रहने वालों को सरकार ने कहा है कि वे दूसरी जगह पर रेंट पर चले जाएं सरकार उन्हें छे महीने तक हर महीने बतौर किराया चार हजार रुपए देगी जो घर बहुत पूरी तरह चतिग्रस्त हैं सबसे पहले तो उनको हटाना है ते से तो हुआ उनके रहात का उनके पसूधन को भी हम उसी तरह से टेकर करेंगे उनको भी ब्युवस्था करेंगे जोशी मठ में जो संकट गहराया है अब सुप्रिम कोर्ट में भी पहुँच गया सौमी अमुक्तेश्वरा नंसरस्वती ने कहा है कि जोशी मठ सदमे में है सुप्रिम कोर्ट में हम लोग जा रहे हैं याची का हमने दायर कर दी है जोशी मठ को लेकर केंद भी अलर्ट पर है उमीद की जानी चाहिए कि जल्द से जल्द एक्सपर्ट की टीम किसी ठोस नतीजे पर पहुँचेगी देहरादून से अंकित शर्मा जोशी मठ से कमल नेन सिलोडी और अमित भारद्वाज के साथ राजी भौण्डियाल आज तक